गुड इवनिंग, मैं Navin Kumar Singh, director platform education centre private limited Patna. दो साल से ऊपर हो चुके हैं, लेकिन अभी तक ग्रुप डी के एग्ज़ाम का डेट आपका नहीं दिया गया है। सवा करोड़ प्लस बच्चे फॉर्म भरे हुए हैं, तो इन बच्चों के लिए दुर्भाग्य है कि इतने लंबे समय से आप इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अभी तक एग्ज़ाम का डेट नहीं आ पाया है, जिसके कारण बहुत सारे बच्चे हतोत्साहित भी हो गए हैं, पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, एक सौ तरह का डिस्कशन करते हैं। स्वाभाविक है, क्योंकि आप जिस उम्मीद से, जिस आशा से करते हैं आप तैयारी, जो आप टारगेट बना करके चलते हैं वो टारगेट ही आपका धूमिल पड़ने लगे, तो स्वाभाविक है कि इस तरह का परेशानी होना ही है। आ, इसमें साफ आपका है कि आप देख लीजिए कि गवर्नमेंट कितनी भी परिस्थितियाँ विपरीत हो, उनका काम जो अपना उनका पर्सनल काम है वो कभी नहीं रुकती है। इलेक्शन वाली ही बात है कि कितना भी अभी कोविड का आप उतना भयंकर पोजीशन था वेस्ट बंगाल और कई सारे स्टेट्स में, लेकिन आप देखें कि वैसी परिस्थितियों में भी आ, सही समय पर इलेक्शन करवा दिया गया और हर चीज़ को मैनेज करते हुए इलेक्शन करवा दिया गया और रिजल्ट भी एक निर्धारित समय पर उसका दे दिया गया है। ये इस, इस बात का सूचक है कि सरकार आपको किस तरीके से देखती है, आप उनके प्रायोरिटी लिस्ट में कहाँ पर हैं, इस बात का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इन्हीं सारी बातों को देख करके। लेकिन अब आपका सोने से काम नहीं चलने वाला है, क्योंकि ये ऐसी सरकार है कि आ, आप इस तरीके से बने रहेंगे आपका कभी भी सुनवाई नहीं होगा। इसलिए आ, कल का वैसे 7 अगस्त का 10 बजे से एक ट्विटर कैंपेन रखा गया है और हम लोगों को भरपूर सहयोग उसमें करना है। हालांकि इसमें दो बातें हैं, एक तो है चलिए रखा गया है तो सारे बच्चे एकदम पूरी तरीके से यूनाइट होकर के, चूँकि सवा करोड़ बच्चे फॉर्म भरे हुए हैं तो सिर्फ सवा करोड़ बच्चे फॉर्म भरने से नहीं होगा, तो कम से कम 20 से 25 लाख बच्चे ट्वीट भी करें, यानी कि कम से कम 20 से 25 परसेंट बच्चे भी अगर ट्वीट करते हैं तो आपका काम एक दिन में हो जाएगा, इस बात की गारंटी है। लेकिन ऐसा होता नहीं है। लगता है ये पर्सनल किसी ख़ास स्टूडेंट का या किसी खास व्यक्तिगत रूप से किसी खास जनों का ये अभियान है, सिर्फ वही परेशान है, सारे बच्चे ट्वीट नहीं करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं उन सारे बच्चों को जो भी फॉर्म भरे हुए हैं, जो मेरी आवाज़ को सुन पा रहे हैं, जो वीडियो को देख पा रहे हैं, कल 10 बजे से सारे बच्चों को ग्रुप डी का डेट देने के लिए, एग्ज़ाम का डेट देने के लिए ट्वीट आपको करनी चाहिए और भारी संख्या में करनी चाहिए और दूसरे छात्रों को भी आपको इसके लिए प्रेरित करनी चाहिए। दूसरा ये भी पहलू है इसका कि जब भी इस तरह का प्रोग्राम फिक्स हो, मेरा ये कहना है कि बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जिनका आप क्लास भी करते हैं कि उनका सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा है, तो सिर्फ सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा नहीं होने से होता है, उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उस हिसाब से ज़्यादा होना चाहिए। और जो भी इस तरह का प्रोग्राम अनाउंस करते हैं तो सबसे पहले सबको विश्वास में एक बार लेने का प्रयास करेंगे। कम से कम इसकी सूचना आ, सारे बड़े बड़े यू यूट्यूबर को आ, देनी चाहिए, वहाँ तक पहुँचानी चाहिए। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो भी इस अभियान की शुरुआत करते हैं उनकी बनती है। दूसरा, इस छात्रों का भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि वो संबंधित यूट्यूबर का जिनका वो क्लास कर रहे हैं, जिनसे वो पढ़ाई कर रहे हैं, उनको इसके लिए प्रेरित करें कि स्टूडेंट हित में आ, आगे आएँ और आ, इस तरह का वीडियो बनाएँ जिससे कि मैक्सिमम संख्या में अगर छात्र इसको देख पाते हैं तो एक निश्चित समय पर यूनाइट होकर के अधिक से अधिक ट्वीट करें जिसका प्रभाव आपको देखने को मिले। तो ऐसा होना चाहिए और आगे से संभवतः इस बात को ध्यान दिया जाना चाहिए। नहीं तो कई बार क्या होता है कि हम लोग को पता ही नहीं चल पाता है और आ, कुछ दो चार टीचर ही मिल करके या दो चार यूट्यूबर मिल करके ही सारा प्रोग्राम को कर देते हैं और बहुत ज़्यादा संख्या में ट्वीट नहीं हो पाता है, जिसके कारण ये आ, कमी एक देखने को मिल जाती है। लेकिन जैसे ही हम जानकारी मिलती है तो निश्चित रूप से प्रयास होता है कि इस तरह के वीडियो बनाने में ज़रूर हम लोग सहयोग करें और अधिक से अधिक छात्र को एकत्रित करने में सहयोग करें। तो सबसे पहले 7 अगस्त को कल 10 बजे से सारे बच्चों को ट्वीट करना है और जो ट्वीट करेंगे उसको रीट्वीट भी आप कर सकते हैं। आ, उसमें आपको जो ट्विटर जो आप ट्वीट करेंगे उसमें आप जो आपका मैटर होगा उसमें hashtag conduct underscore R R C underscore group D underscore exam. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कहीं भी स्पेलिंग मिस्टेक आपका नहीं होना चाहिए, नहीं तो मामला यहाँ आपका गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए आ, याद रखना है कल 10 बजे का, 7 अगस्त के 10 बजे का टाइमिंग को ध्यान में रखना है कि अधिक से अधिक संख्या में आप लोग ट्वीट करें और आपसे रिलेटेड स्टूडेंट जो भी फॉर्म भरे हुए हैं ग्रुप डी का, मैक्सिमम संख्या, मैक्सिमम स्टूडेंट को प्रेरित करके ट्वीट करवाने का प्रयास करें, क्योंकि आ, ये डेढ़ करोड़ बच्चे मामूली नहीं होते हैं संख्या के हिसाब से। और अगर आप कोशिश करेंगे इसमें 20-25 परसेंट बच्चे भी अगर ट्वीट कर पाते हैं तो ये समझिए कि आपका अभियान 100 परसेंट सफल होगा ही होगा। इसमें थोड़ा सा भी तनिक भी आप इसमें आपको संदेह नहीं होना चाहिए। तो हम उम्मीद करते हैं कि कल 10 बजे से मैक्सिमम स्टूडेंट एक साथ आकर के ट्विटर कैंपेन में भाग लेंगे और ट्वीट करेंगे। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।